हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं home tuition में demo class में क्या पढ़ाना चाहिए। अब दोस्तों इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो आप प्रॉपर तरीके से समझ जाएंगे कि demo class किस तरीके से दें कि आपको जो ट्यूशन है वो कम्प्लीटली डन हो जाए। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको सारे पॉइंट्स बताते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि आप जब home tuition पढ़ाने जाएंगे तो आपके सामने दो तरीके के पेरेंट्स होते हैं। पहला पेरेंट्स वो होता है जो कहता है कि आप demo class दें, फिर उसके बाद हम बताएंगे कि आपको लगाना है या नहीं। और दूसरा पेरेंट्स वो होता है, वो कहते हैं आपसे कि सर आप एक महीने पढ़ाइए, एक महीने पढ़ाने के बाद हम बता देंगे आपको, आपको हम आगे कंटिन्यू करेंगे कि नहीं। तो इन दोनों केसेस में आपके पास अलग-अलग सिचुएशन है। अगर दोस्तों आपका अगर कोई डेमो की बात आती है तो डेमो के लिए देखिए क्या है, वही बोलता है जिसको पहले आपको जज करना है। अब दोस्तों जब कोई पर्सन आपको जज करना चाहता है तो उस समय क्या वो जज करेगा, वो आपको जज करेगा। इसका मतलब क्या है कि जब आप डेमो देने जाएं तो उस समय वही चीज़ पढ़ाएं जो बच्चा पढ़ना चाहता है। दोस्तों जब आप उसके बच्चे के अकॉर्डिंग पढ़ाएंगे पेरेंट्स के, तो जब आप बच्चे के अकॉर्डिंग पढ़ाएंगे तो फिर क्या होगा, जो बच्चे को अगर समझ में आ जाएगा तो हंड्रेड परसेंट ट्यूशन पूरी साल चलेगा। और अगर ट्यूशन आपने पढ़ाया demo class में और अगर नहीं समझ में आया तो फिर वो ट्यूशन आपका क्या पूरी साल नहीं चलने वाला है, वो आपका ट्यूशन उसी समय हट जाएगा। और दोस्तों जो दूसरे तरीके के पेरेंट्स मैंने आपको बताए थे कि जो कहते हैं पूरे महीने पढ़ाइए फिर हम डिसाइड करेंगे, तो उस समय आप क्या कर सकते हैं, उस समय आप एक काम कर सकते हैं कि आप अपने अकॉर्डिंग भी पढ़ा सकते हैं और आप बच्चे से भी पूछ सकते हैं कि बेटा आप क्या-क्या पढ़ना चाहते हो और आपने क्या-क्या पढ़ लिया है। तो दोनों सिचुएशन अलग-अलग हैं, तो आप पेरेंट्स के अकॉर्डिंग चीज़ों को समझिए। अगर कोई भी पेरेंट्स कहता है कि demo class दें, इसका मतलब है कि वो आपको जज करना चाहता हो, जज करते समय वही पढ़ाएं जो उनका बच्चा पढ़ना चाहता हो। अब दोस्तों आप में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि सर ये तो मान लीजिए आपने पेरेंट्स के व्याप पे बता दिया, लेकिन ये बताइए कि क्लास के व्याप पे बताइए, अब क्लास कैसे देना है, कैसे चीज़ों को मैनेज करना है। अब दोस्तों मैनेज क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब दोस्तों सीधी सी बात है कि आप जा रहे हो demo class देने, तो डेमो में क्या है आपको पढ़ाना है। आप पढ़ाते समय क्या होना चाहिए, सीधी सी बात है कि बच्चे को समझ में आना चाहिए। आप देखिए जब आप बच्चे के घर पहुंच जाएं तो आप बच्चे से साफ सीधा पूछिए कि बेटा आपने क्या-क्या पढ़ लिया है, तो वो बताएगा कि सर हमने ये पढ़ लिया है, ये पढ़ लिया है, ये पढ़ लिया है।
और फिर उससे पूछे कि बेटा आप क्या क्या पढ़ना चाहते हो, तो वो, वो कहेगा सर बाकी का सारा सिलेबस पढ़ना है। या फिर वो किसी टॉपिक का नाम बोलेगा कि सर हमको ये टॉपिक आज पढ़ना है। जो बच्चा है हमको ये टॉपिक पढ़ना है, इसका मतलब वो आपको हंड्रेड परसेंट जज करने के लिए बैठा है, तो आप उसको वही टॉपिक पढ़ा के आएँ। अगर बच्चा कहता है सर कोई भी टॉपिक पढ़ा दीजिए, तो फिर आप कोई भी टॉपिक जो आपको सरल लगे और प्लस वो चीज़ जो बच्चे को आसानी से समझ में आए। आपके सरल लगने से मतलब नहीं है, आपका भी लिए भी सरल हो और साथ ही साथ बच्चे को भी आसानी से समझ में आ जाए। दोस्तों demo class में कभी भी कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं उठाना है जिसमें कॉम्प्लिकेशंस हों, जिसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें टफ हों। अगर आपने टफ चीज़ों को demo class में समझाने की कोशिश किया और अगर बच्चे का माइंड क्या थोड़ा कम लेवल का हुआ, तो फिर उस समय बच्चा समझ नहीं पाएगा और बच्चा तो यही कहेगा पेरेंट्स से अपने कि वो सर आए थे या वो मैम आई थी, उन्होंने सही से नहीं पढ़ाया, वो पढ़ा नहीं पाते हैं, और फिर आपका ट्यूशन क्या हट जाएगा। मतलब आपको क्या करना है, आपको बच्चे की कंडीशन देखना है और अपनी सुटेबिलिटी देखना है। बच्चे की कंडीशन और अपनी सुटेबिलिटी, इन दोनों को मिलाकर आपको काम करना है। अगर आप ये सोचें कि ये टॉपिक हम बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बच्चे को तुरंत समझ में आ जाएगा, तो ज़रूरी नहीं वो समझ में आ जाए, क्योंकि बच्चे का जो माइंड लेवल था वो थोड़ा कम था या थोड़ा ज़्यादा था या वो कुछ एडवांस सीखना चाहता था। तो इसके लिए आपको करना यही है, सबसे पहले आपने जाके पूछा कि बेटा आपने क्या क्या पढ़ लिया है और आप क्या पढ़ना चाहते हो। जब वो कह दे हमने ये पढ़ लिया है, तो उससे तुरंत ही कुछ क्रॉस क्वेश्चन कर लो आप। आप क्रॉस क्वेश्चन करते समय एक बात ये ध्यान रखना है कि आपने उससे क्वेश्चन पूछा तो उस केस में होगा ये ये कि या तो वो बता देगा या वो कुछ भी नहीं बता पाएगा। अगर वो बता देता है तो आप उसको अप्रिशिएट करें कि बेटा बहुत अच्छा कर रहे हो, तो इसका मतलब है कि उसको आप, आप कुछ भी टफ चीज़ें पढ़ा सकते हो। और अगर वो रिस्पॉन्स नहीं दे पाए, वो क्वेश्चंस के आंसर ना दे पाए, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको डांटने लगो कि तुम बिल्कुल नालायक हो, कुछ भी तुमने पढ़ा नहीं है, मालूम नहीं क्या करते रहे पूरी साल, ना जाने किससे पढ़ते थे ट्यूशन। अगर आपने ऐसा किया तो बच्चे के अंदर नेगेटिव चीज़ चली जाएगी कि आप उसको डांट रहे हो, तो फिर उस केस में भी आपका ट्यूशन हट सकता है। तो दोस्तों उस समय आपको क्या करना है, कहना है आपको कोई बात नहीं, आपको नहीं आता है तो आज मैं आपको जो आपसे मैंने पूछा कुछ वो क्वेश्चंस के आंसर बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको कोई एक टॉपिक पढ़ा दूंगा। तो जब आप कुछ क्वेश्चंस के आंसर उसको बताएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि पाँच दस मिनट तो निकल ही जाएंगे आराम से। फिर उसके बाद आप जो है जो वो बच्चा टॉपिक पढ़ना चाहता है उस टॉपिक को आप पढ़ा दीजिए। यदि आपको लगता है कि वो बच्चे ने जो टॉपिक बताया है उसके लिए आप कंफर्टेबल नहीं है या आपको उसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो आप क्या करें, उस बच्चे से कहते हैं कि बेटा इस टॉपिक को अभी आप छोड़ दीजिए, क्योंकि इस टॉपिक को अभी आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो आप अभी नहीं समझ पाएंगे, तो आप कोई दूसरा टॉपिक बता दीजिए। तो बच्चा कोई दूसरा टॉपिक बता देगा, तो उस टॉपिक को आप पढ़ा दीजिए। फिर ये नहीं करना कि अगर उसने दूसरा टॉपिक बताया तो आप उसको भी कहते हैं बेटा दूसरा दूसरा आप बता दो।
अगर आप ऐसा करें तो फिर आपका ट्यूशन डन नहीं हो पाएगा। मतलब आपको क्या करना, चीज़ों को मैनेज करना। और दोस्तों एक बात ध्यान रखना है कि कोई भी टीचर हो, अगर उसको रैंडमली कोई एक टॉपिक उठा के दे दोगे तो ज़रूरी नहीं है हंड्रेड परसेंट कि वो उसका आंसर दे ही दे। अब दोस्तों अगर हम इलेवन ट्वेल्थ की बात करें, अब इलेवन ट्वेल्थ में अगर फिजिक्स की बात करें, केमिस्ट्री की बात करें, तो दोस्तों फिजिक्स में क्या न्यूमेरिकल्स हैं। अगर रैंडमली कोई बच्चा पिक करके लाता है न्यूमेरिकल की यही क्वेश्चन बताना है सर को आज, तो ज़रूरी नहीं है कि वो टीचर बता दे, ऐसा है। आप काकादेव में चले जाइए, काकादेव में ना जाने कैसे कित-, कितने टीचर हैं जो आप रैंडमली क्वेश्चन पूछेंगे नहीं बता पाएंगे। इसलिए आपने देखा होगा कि जो आईआईटी की कोचिंग चलती हैं या आपकी इलेवन ट्वेल्थ की कोचिंग चलती है, वो नोट्स प्रोवाइड करते हैं और क्वेश्चंस की सीट देते हैं। वो क्यों देते हैं सीट्स? वो इसलिए सीट्स देते हैं जिससे कि वो जो क्वेश्चंस हैं उनका वो आंसर क्लास में करवा सकें और वो थोड़ा थोड़ा उसको क्या है एक बार मेमोराइज भी कर करके आएँ। क्योंकि दोस्तों ये जो क्लासेस होती हैं इनमें बेसिकली क्या है कि ज़रूरी नहीं होता है कि मतलब इंस्टेंट बच्चा क्वेश्चन पूछा तो उसका आंसर कोई टीचर बता दे। तो इसलिए दोस्तों इन चीज़ों को आपको समझना होगा। आपको ये नहीं सोचना है कि आपके अंदर कमी है, बच्चे ने अगर कोई ऐसे टॉपिक दे दिया हम बता नहीं पाए। अगर आप ये ऐसा सोचेंगे तो फिर आप क्या पढ़ा नहीं पाएंगे। तो दोस्तों कमियां तो देखिए हर किसी में है, कमी किसी ना किसी में कोई ना कोई कमी होती है, हर किसी में कुछ ना कुछ अच्छी बात होती है, कुछ ना कुछ कमी होती है। लेकिन दोस्तों जब आपको ये पता चल जाए कि हमारे अंदर ये कमी है, तो नेक्स्ट टाइम क्या करना है, आपको उस कमी को दूर करने के लिए कुछ ना कुछ उपाय करना है। तो दोस्तों जब आप उन कमियों को डे बाय डे इम्प्रूव करते जाएंगे तो फिर डेफिनेटली आपके सामने कभी भी कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। तो दोस्तों जो लोग न्यू कमर्स होते हैं, जो नया नया ट्यूशन पढ़ाना शुरू करते हैं, उनको थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। जब आपको थोड़ा समय हो जाता है पढ़ाते हुए, दो तीन साल चार साल, तो फिर आपके सामने कोई भी बच्चा है आपके लिए बिल्कुल नॉर्मल होता है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप चाहे नए टीचर हों चाहे आप पुराने टीचर्स हों, तो दोस्तों आपके लिए हमने एक प्लेलिस्ट बना रखी है home tuition hometutor. दोस्तों उसमें हमने आपके लिए बताया है कि home tuition की कितनी फ़ीस है किस शहर में, और साथ ही साथ हमने आपको बताया है कि home tuition जब आपका डन होता है तो गार्जियन से कैसे बात करनी है, demo class की और भी काफ़ी टिप्स दी हुई हैं। तो दोस्तों सारी चीज़ों को समझने के लिए आप ज़रूर विजिट कीजिए home tuition hometutor playlist. और दोस्तों अगर आपका कोई दोस्त है जिसको घबराहट हो रही है पढ़ाते समय, तो दोस्तों उसके भी वीडियोस बने पड़े हुए हैं कि home tuition पढ़ाते समय अगर घबराहट हो रही है या कुछ अजीब लग रहा है कि कैसे पहली बार में हम ट्यूशन पढ़ाएं, तो दोस्तों उसके भी वीडियोस आपको home tuition hometutor playlist में मिल जाएंगे। तो दोस्तों।